जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज हम बात करेंगे भारत के प्रथम सीडीएस यानी कि chief of defence staff general Bipin Rawat के बारे में। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 8 दिसंबर 2021 के लिए जनरल bipin rawat अपने कुछ सैन्य अधिकारियों और अपने सुरक्षा गार्ड्स के साथ में M I seventeen B five helicopter में सवार होकर अपने एक लेक्चर के लिए डिफेंस स्टाफ कॉलेज वेलिंगटन जा रहे थे और वेलिंगटन पहुंचने से करीब 10 किलोमीटर पहले उनका हेलीकॉप्टर जो है वो क्रैश हो गया। तो दोस्तों जिसमें उनके साथ साथ 13 अन्य जवान इंक्लूडिंग उनकी पत्नी जिनका नाम था मधुलिका रावत, वो भी वीरगति को सब प्राप्त हो गए। तो दोस्तों इसमें एक मेजर जनरल रैंक का अधिकारी बनने वाले थे जिनका नाम है दोस्तों ब्रिगेडियर लिड्डर। दूसरे दोस्तों एक लेफ्टिनेंट कर्नल, एयरफोर्स के पायलट, एयरफोर्स के विंग कमांडर और 4 पैरा कमांडो शामिल थे। ठीक है, इन सभी के जो है दोस्तों मृत्यु हो गई और ये भारत के लिए शहीद हो गए। तो आज हम दोस्तों जनरल bipin rawat के बारे में आपके लिए कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट बताने वाले हैं जो कि आपके लिए पता होना चाहिए। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहला क्वेश्चन है दोस्तों, जनरल bipin rawat भारत के प्रथम डैश थे। ऑप्शन है आपके नौसेना प्रमुख, वायुसेना प्रमुख, थल सेना प्रमुख या फिर चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ। तो दोस्तों जैसा कि मैं आप सभी को बता चुका हूं और आपको पता भी है कि जनरल bipin rawat भारत के प्रथम सीडीएस यानी कि चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ थे। तो यहाँ पर ऑप्शन डी आपका एकदम सही आंसर होगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं बता दूं कि ये वीडियो दोस्तों मैं काफ़ी मुश्किल से बना पा रहा हूं क्योंकि जनरल bipin rawat जो थे वो हमारे भी जनरल थे, क्योंकि आप सभी को पता है कि मैं खुद आर्मी में हूं और हमें ऐसा लग रहा है कि हमारे सर पे से एक बहुत बड़ा आदमी जो है जिसका हाथ था हमारे सर पे वो चला गया है। ठीक है, तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 2, M I seventeen B five helicopter किस देश में बना था? ऑप्शंस हैं फ्रांस, अमेरिका, रूस और इजराइल। तो दोस्तों ये जो हेलीकॉप्टर है जो कि क्रैश हुआ है M I seventeen B five helicopter, ये भारत ने रूस से खरीदा है और ये रूस में ही बना है। तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ। सीडीएस जनरल bipin rawat का हेलीकॉप्टर कब और किस राज्य में क्रैश हुआ? ऑप्शन है आपके 8 दिसंबर 2021 तमिलनाडु में, 9 दिसंबर 2021 कर्नाटक में, 8 दिसंबर 2021 केरल में या फिर 5 दिसंबर 2021 आंध्र प्रदेश में। तो दोस्तों ये जो हेलीकॉप्टर था M I seventeen B five, ये 8 दिसंबर 2021 के लिए तमिलनाडु के कन्नूर में जो है वो क्रैश हुआ था। ठीक है, तो ऑप्शन ए यहाँ पर आपका एकदम सही आंसर होगा।
आप चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। भारत के पहले सीडीएस जनरल bipin rawat का जन्म कब हुआ था? ऑप्शंस हैं 14 फरवरी उन्नीस सौ सत्तावन, 8 दिसंबर उन्नीस सौ उनसठ, 16 मार्च उन्नीस सौ अट्ठावन और 15 अगस्त 1955। तो दोस्तों जनरल bipin rawat का जन्म हुआ था 16 मार्च उन्नीस सौ अट्ठावन के लिए। तो ऑप्शन सी यहाँ पर आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number five, general bipin Rawat का जन्म कहाँ हुआ था? ऑप्शंस हैं उत्तराखंड, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश या फिर मध्य प्रदेश। तो दोस्तों इनका जन्म हुआ था उत्तराखंड के पौड़ी गढ़वाल में। तो यहाँ पर ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा question number six, CDS general Bipin Rawat Bharat के कौन से नंबर के थल सेना प्रमुख थे? ऑप्शन है आपके 27वें नंबर के, 25वें नंबर के, 22वें नंबर के या फिर एक नंबर के। ठीक है, तो दोस्तों जनरल bipin rawat भारत के 27वें नंबर के जो है वो थल सेना प्रमुख थे। तो ऑप्शन ए यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, जनरल bipin rawat की पत्नी का नाम क्या था? ऑप्शंस हैं भारती रावत, अनामिका रावत, अर्चना रावत और ऑप्शन डी है आपका मधुलिका रावत। तो दोस्तों इनकी पत्नी जो कि इनके साथ इसी हेलीकॉप्टर क्रैश में मृत्यु के लिए प्राप्त हो चुकी हैं, इनका नाम था मधुलिका रावत। तो ऑप्शन डी यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर एट है दोस्तों आपका, जनरल bipin rawat भारतीय सेना के किस रेजिमेंट से संबंधित थे? ऑप्शंस हैं Gorkha regiment, Garhwal regiment, Rajput regiment या फिर राजपूताना राइफल्स। तो दोस्तों जनरल bipin rawat भारत के गोरखा रेजिमेंट से संबंधित थे और इनकी जो यूनिट थी इस रेजिमेंट में वो फाइव इलेवन जी आर यानी कि फाइव इलेवन गोरखा राइफल्स थी। तो ऑप्शन ए यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ चलते हैं। जनरल bipin rawat भारत के पहले सीडीएस कब बने? ऑप्शंस हैं 15 अगस्त 2019, 31 दिसंबर 2020, 31 दिसंबर 2019 और 1 जनवरी 2021। तो दोस्तों 31 दिसंबर 2019 के लिए ही ये भारत के 27वें थल सेना प्रमुख के पद से रिटायर हुए थे और 31 दिसंबर 2019 के लिए ही दोस्तों इनके लिए भारत का पहला सीडीएस जो है वो नियुक्त किया गया था। तो ऑप्शन सी यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। आप चलते हैं दोस्तों आज के लास्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 10। क्वेश्चन नंबर 10 है हमारा, जनरल bipin rawat के पिता का नाम क्या था? तो इनके पिता का नाम बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि इनके पिता भी दोस्तों गोरखा राइफल्स यानी कि गोरखा रेजिमेंट से संबंधित थे और इनके पिता दोस्तों एक सिपाही के तौर पे गोरखा रेजिमेंट में भर्ती हुए थे, जिन्होंने बाद में कमीशन लेकर लेफ्टिनेंट जनरल तक का पद ग्रहण किया। तो क्वेश्चन नंबर 10 का सही आंसर है आपका option A, lieutenant general Lakshman Singh Rawat Bipin Rawat के पिताजी का नाम था। तो ऑप्शन ए यहाँ पर सही आंसर होगा। तो चलिए दोस्तों अगर आप इस वीडियो के दोस्तों पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से आपको ये मिल जाएगी। Thank you for watching दोस्तों। उम्मीद करते हैं आपको हमारे प्रथम सीडीएस के बारे में हमने जो आपको कुछ क्वेश्चंस लेकर आए थे वो पसंद आए होंगे। तो चलिए कल फिर मिलेंगे एक और वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।